प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो योर फेट।
नमस्कार, अभी तक आपने astro Tak को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। सावन में कीजिए पारद शिवलिंग की पूजा, जल्द होगी आपकी मनोकामना पूर्ण। लिखा है पारद जहां लक्ष्मी वहां, दर्शन मात्रेण सिद्धि स्यात्, जिसके दर्शन से ही सारी सिद्धियां हो जाती हैं। अभी सावन माह चल रहा है और इस माह में शिवलिंग की विशेष पूजा की जाती है। सामान्यतः मंदिरों में पत्थर के शिवलिंग दिखाई देते हैं, लेकिन घर में रखने के लिए कई धातुओं के शिवलिंग बाजार में भी उपलब्ध हैं। किसी भी धातु का छोटा सा शिवलिंग ही घर में रखना चाहिए। छोटा मतलब बितस्थी के बराबर, मतलब अंगूठे के बराबर। अलग अलग धातुओं में पारद शिवलिंगों का विशेष महत्व है। इस शिवलिंग की पूजा करने से भक्त की मनोकामनाएं जल्दी पूरी हो सकती हैं। पारद शिवलिंग घर में रखने से वास्तु दोष दूर हो सकते हैं। जानिए पारे से बने शिवलिंग की कुछ खास बातें। शिव महापुराण के अनुसार लिंग कोटि सहस्रस्य यत् फलम सम्य गर्चनात् तत्फलम कोटि गुणितम रसलिंगा अर्चनात् भवेत्।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो योर फेट।
ब्रह्म हत्या सहस्राणि गोहत्यायाः शतानि च तत् क्षणद विलयं यान्ति रसलिंगस्य दर्शनात्। स्पर्शनात् प्राप्यत मुक्ति रीति सत्यम शिवोदितम। इस श्लोक के अनुसार करोड़ों शिवलिंगों के पूजन से जो फल प्राप्त होता है उसे भी करोड़ गुना ज्यादा फल पारद शिवलिंग की पूजा और दर्शन से प्राप्त होता है। पारद शिवलिंग के स्पर्श मात्र से सभी पापों से मुक्ति मिल सकती है। कैसे बनता है पारद, ये जान लीजिए। पारद शिवलिंग बनाना बहुत कठिन है, बहुत मुश्किल काम है। सबसे पहले पारे को साफ किया जाता है, इसके लिए अष्ट संस्कार किए जाते हैं। इसके बाद कई औषधियां मिलाकर तरल पारे का बंधन किया जाता है, यानी ठोस किया जाता है। अष्ट संस्कार में करीब छः महीने लगते हैं। इसके बाद शेष क्रियाओं में दो तीन महीने का समय लग जाता है। तब पारे से शिवलिंग बनकर तैयार होता है। घर में शिवलिंग रखा हो तो ध्यान रखें ये बातें ध्यान रखें। घर में हाथ के अंगूठे के पहले भाग से बड़ा शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। जहां शिवलिंग रखा हो वहां साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। रोज सुबह शाम शिवलिंग के पास दीपक जलाएं, भोग लगाएं, घर में क्लेश न करें और शिव जी के मंत्रों का जितना हो सके आप जाप करें। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।